वेलकम इन माई चैनल वीके एजुकेशन एंड इंफुर्मेशन दोस्तों आज हम कराएंगे एकसेश 2.3 प्लास 10 मेज चेटर 2 पोलिनोमियल का कुश्चन नमबर 1 कुश्चन नमबर 1 में है डिवाइड अपोलिनोमियल पी एक्स बाइड पोलिनोमियल जी एक्स और वेलकम पी एक्स को जी इवाइड करना है तो तो चले करते हैं शॉलूशन देखिए सबसे पहले PX लिख लेते हैं यह लिख लिख लिए हमने यह solution ले लेते हैं फर्स्ट का ठीक है PX लिख लिख लिखते है PX है SQ माइनस 3S स्क्वेर ठीक है और प्लस 5X और माइनस 3 ठीक है और इसको यहाँ पर लिख लेते हैं GX क्या है S SQ माइनस 2 अब देखिए करते कैसे हैं देखिए यहाँ पर हम निकालेंगे यहाँ पर हम निकालेंगे फर्स्ट टर्म ओब कोशेंट का फर्स्ट टर्म कैसे निकालते हैं इस इकल टू हो जाएगा आपका जो यह dividend है इसका first term है s cube और divider का first term क्या है s square इससे divide कर देंगे तो first term हो percent निकल जाएगा ठीक है is equal to क्या गया x तो जो x है यह percent का first term हो गया यहां पर यह आपका होगे x अब इस x को इसको पूरे से क्या करेंगे multiply करेंगे इस x से इस इस को सेंट के first term से divider को multiply करेंगे और multiply करके इसके नीचे रख देंगे तो क्या हो जाएगा s cube जो same degree वाले term है उनको same degree वाले term के नीचे रख देंगे ठीक है और minus 2x तो minus 2x अब इधर रखेंगे ठीक है अब इसको क्या करदेंगे हम minus करदेंगे यानी subtract करदेंगे ठीक है तो जब subtract करेंगे तो यह minus हो गया और यह जो minus is sign change हो जाते है minus plus हो जाता है plus minus हो जाता है ठीक है तो यह तो कट गया अब यहां क्या बत किया माइनस 3S square और यहां क्या हो गया प्लस के 7X ठीक है और माइनस के 3 अब देखिए अब निकालेंगे second term second term of quotient ठीक है तो देखिए क्या होगा इसका first term क्या है dividend का यहां भी dividend यह हुआ न तो इसका first term है minus 3S square ठीक है और same divider के first term से divide कर देंगे s square तक क्या बचके आपका divide करने से क्या आ गया यह जो minus 3 है second term इससे इसको multiply करेंगे और इसके नीचे रख देंगे same term same degree के terms है same degree के term के नीचे ठीक है तो हो जाएगा minus 3S square ते हो जाएगा minus 3S square और minus minus plus plus तो six हो जाएगा plus six तो plus six मैं यहां रखोंगा ठीक है same degree के नीचे अब देखिए आप हम करते हैं subtract तो यह plus हो जाएगा और यह minus हो जाएगा तो यह तो कि रिमेंडर आगया आपका क्या बच्छा आपके पास seven X minus क्योंकि इसकी power जो है X की अभी इसकी power से कम है इसलिए और आगे डिवाइट नहीं हो सकता है ठीक है तो जाएगा seven X minus nine यह आपका रिमेंडर हो गया